जब सारे 50 के 50 हो जाएंगे उसका जब आप last slide पे जाओगे वहाँ पे जाके आप अपने answers को tally कर लेना तो ये है तरीका आगे भी यही process बना रहेगा किसी तरह से कोई cheating मत करना जो आता है अपनी इमानदारी से करना कोई negative marking नहीं है last में आप खुद ही जान जाओगे answer seat से मिला लेना आपके कितने सही कितने गलत खुद ही आपको idea लग जाएगा कि आपने कितने सही किये ठीक है जितनी भी slides है सभी slides को sufficient पढ़ने का समय मिलेगा बहुत ज़दा forward करने की जरूत नहीं है this is only for you guys only okay तो question सुरू करते हैं क्योंकि मैं बीच में बोलूगा नहीं मेरी आवाज बीच में नहीं आएगी ठीक जैसे proctor बोलता है तो बीच बीच में हो सकता है मैं कुछ बोल दूँ otherwise मेरी आवाज नहीं आएगी सिर्फ आप question video mute होके चलता रहेगा आप question पढ़िए option पढ़िए टिक करिए question पढ़िए option पढ़िए और अपना ABCD करके टिक कर लीजिए और उसके बाद जब question 50 पूरे हो जाए last answer seat आप देख लीजिए ठीक है और comment section में लिखके इमानदारी से बताईए कितने आपने सही किये क्योंकि जब मुझे पता चलता है कितने सही और कितने गलत किये आगे का वीडियो मैं उसी हिसाब से बनाता हूँ ठीक है बच्चों के तो आप अपना question enjoy कीजे कितने से अच्चों के अपना है की बच्चों के लिए होुष है झाल झाल questions को बहुत आराम से पढ़िए क्योंकि जितना अच्छे से question आपका समझ में आ जाएगा exam में option सही होने के chances उतने ज़्यादा होते हैं और बिल्कुल distract मत होना बीच बीच में मैं आपको बताता रहूँ दूसरा exam में आप करते रहो मेरी बात सुनने की जुरत नहीं है मैं बीच में आपको guide करता रहूँगा थोड़ा जैसे आपका mock test हुआ बहुत सारे बच्चों को flag नहीं दिखा ये major problem है तो बच्चों flag ना दिखना ये problem है आपके हाँ network issue गी कुछ बच्चों को flag नहीं दिखा last में 25 वार्निंग एक साथ दिख गई means सारी वार्निंग उसने तो दिखाई लेकिन आप तक नहीं पहुँची ठीक है last में 25 वार्निग आप unfair mean हो जाओगे इस तरह से exam में ठीक वार्निग झाल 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 सारे questions और सारे answers बहुत ध्यान से पढ़िए और सारे options को ध्यान से टिक कीजिए कीजिए और सारे बहुत झाल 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 कि झाल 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 कि झाल कि उड़िए झाल कि कि झाल सारे बहुत प्याई ड्याओ झाल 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 एक क्वेस्टिन के लिए ज्यादा टाइम लग रहा है या कम टाइम लग रहा है जैसा हो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना ओके नेक्स्ट वीडियो में इस नीजों का ध्यान रखा जा सकें कि आपको एक क्वेस्टिन के लिए और ज्यादा टाइम चाहिए या कम टाइम चाहिए ठीक क्वेस्ट पञादा टाइम चाहिए याल खाइम चाहिए कि आपको खड़ें जरूर लग रहा है जाज़ दे क्वेस्टा पलता है झाल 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 यह लास्ट क्वेस्चन है उम्मीद है क्वेस्चन आप लोगों को अच्छे लगे होंगे ठीक, तो जो भी आप लोगों ने answer मिलाएं है copy में लिखे हैं अब आप लोगों उसको answer seat से मिला लीजिए किसे मिला लीजिए? answer seat से, अब यह क्या है your test is successfully completed now you can see the answers तो this is your answer इन से जो है आप आराम से समय लेके वीडियो को pause करके आप जो है क्या कीजिए अपने-अपने answer मिला लीजिए और comment section में लिखिए कि किसके कितने सही हुए मुझे भी तो पता चले भे मैं पढ़ा रहा हूँ तो राइट है न जानने का कि कितने सही हुए कितना आप लोग पढ़ रहे हूँ और कितना इमानदारी से पढ़ रहे हूँ ठीक तो कल का question बनेगा किसका ओप सोप फर्मसेटिक्स का तो पढ़ के रखना questions वीडियो के भी हो सकते हैं और एक दो बाहर के भी हो सकते हैं ठीक बच्चो तो question मिला लीजिए वीडियो pause करके और comment section में लिखिए जैसा भी हो कम जादा time लगा हुआ हो उसके लिए भी आप लोग मुझे बता सकते हो इसके सर थोड़ा कम time देंगे तो भी जलेगा या थोड़ा time बढ़ाना पड़ेगा per question वीडवेश झाया भीड़ा हो